हाल ही में अमर चित्र कथा की एग्जीक्यूटिव एडिटर रीना पुरी को एक पब्लिक माफीनामा इशू करना पड़ा, क्योंकि उन्होंने अपने collection tribal leaders of the freedom struggle में मणिपुर के एक वीर पाओनम Brajabasi को दर्शाया फ्रीडम फाइटर के रूप में। तो कौन थे Paona Brajabasi? इसके लिए हमें हिस्ट्री के पन्नों की ओर जाना पड़ेगा। 1110 से 1819 तक कांगलीपाक आधुनिक मणिपुर के क्षेत्र पर अनइंटरप्टेड तरीके से राज कर रहे थे। राज्य का अंतिम पतन 1819 में शुरू हुआ जब बर्मा साम्राज्य सम्राट बाउडापे के अधीन मणिपुर पर आक्रमण किया और कब्जा कर लिया। बर्मीज राज्य असम और ब्रह्मपुत्र वैली तक एक्सपैंड भी हुआ। इसी के चलते बर्मीज आर्मी का सामना हुआ ब्रिटिश आर्मी से। फिफ्थ मार्च 1824 को अंग्रेजों ने बर्मा पर युद्ध की घोषणा की। मणिपुरी शरणार्थी ब्रिटिश पक्ष से लड़ने के लिए सहमत हुए यदि वे राजकुमार गंभीर सिंह को मणिपुर का गवर्नेंस वापस दे दे। अंग्रेज राजी हो गए और युद्ध जीत लिया। 1826 तक बर्मी सैनिकों को इस क्षेत्र से निष्कासित कर दिया गया और मणिपुर को ब्रिटिश संरक्षण के तहत एक स्वतंत्र राज्य के रूप में बहाल कर दिया गया। 1890 में महाराजा चंद्रगिरी की मृत्यु तक सब कुछ शांतिपूर्ण था, जब सिंहासन के लिए सत्ता संघर्ष ने सिविल वॉर को जन्म दे दिया। तख्तापलट, निर्वासन और मदद की अपील की एक श्रृंखला ने अंततः अंग्रेजों को एक बार फिर मणिपुर के पॉलिटिक्स में सीधे शामिल होने के लिए प्रेरित किया। ब्रिटिश अधिकारियों और 400 गोरखा की एक रेजिमेंट ने विद्रोह में राजकुमार टिकेंद्रजीत को गिरफ्तार किया और सिंहासन पर बैठे वर्तमान व्यक्ति महाराजा कुलचंद्र सिंह को बाहर करने के लिए इम्फाल पहुंचे। जब महाराजा ने मणिपुर को राजा को सौंपने से इनकार कर दिया तो अंग्रेजों ने 1891 में अचानक आधी रात को छापा मारा और टिकेंद्रजीत को अरेस्ट कर लिया। मणिपुरी सैनिकों द्वारा साम्राज्य की योजना को जल्दी ही विफल कर दिया गया। इसी इंसिडेंट से शुरू हुआ एंग्लो मणिपुर वॉर, जिसमें मेजर Paona Brajabasi को कांगलेपिक किंगडम के हीरो के रूप में हिस्ट्री के पेजेस में अमर कर दिया। इस वॉर के बारे में मैंने आपको पिछले साल के अक्टूबर के एक एपिसोड में भी बताया था। मेजर्स Paona Brajabasi और चौंगथामिया सिंह ने ब्रिटिश आर्मी को रोकने के लिए खोंगजम में एक डैम बनवाया, लेकिन इसके बावजूद उनकी 400 सेना वाली आर्मी सफिशिएंट नहीं थी ब्रिटिश फोर्सेस के खिलाफ लड़ाई करने के लिए बिना एम्यूनेशन के। तीन बार रिक्वेस्ट करने के बाद भी उनको रिसोर्सेज टाइम पे नहीं मिले और 23 अप्रैल को ब्रिटिश आर्मी ने उनको घेर लिया। पाओना के नेतृत्व में मणिपुरी सेनाओं ने इंडियन हिस्ट्री की एक सबसे फियर्सेस्ट लड़ाई में से एक लड़ी अंग्रेजों के खिलाफ। उन्होंने अंग्रेजों को वी शेप्ड फॉर्मेशन में अटैक किया, लेकिन आखिरकार लड़ाई थी तलवार और गोलियों के बीच और जीत गोलियों की ही हुई। पाओना आखिर तक लड़े। हिस्टोरियंस कहते हैं कि पाओना को ब्रिटिश साइड से ऑफर मिला कि वो उन्हें ज्वाइन कर ले और उनके लिए उनको इनाम भी मिलेगा, पर पाओना ने मना कर दिया और अपने सर में बंधे हुए हेडगियर को हटा के बोला कि इससे अच्छा उनका सर काट लिया जाए। उन्हें मरना मंजूर था, लेकिन अंग्रेजों की गुलामी नहीं। इस दिन को याद करते हुए और उन सभी सोल्जर्स के सम्मान में 23 अप्रैल को हर साल खोंगजम डे के रूप में मणिपुर में मनाया जाता है। अगर नॉर्थ ईस्ट के बारे में ऐसे ही और किस्से और कहानियां आपको जानने हैं तो प्लीज़ हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो करें। नमस्कार।